किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। बहुत से किसान भाई हाइड्रोलिक लीवर को सेट नहीं कर पाते, जिसके वजह से उनका ट्रैक्टर में डीजल खपत बढ़ जाता है और सही तरीके से काम नहीं कर पाते। लेकिन आज मैं आपको सही तरीका पीसी और डीसी लीवर को सेट करने का बताने वाला हूं। पीसी लीवर को पोजीशन और डीसी लीवर को ड्राफ्ट कंट्रोल लीवर कहा जाता है। ये दो लीवर से आप अपने इम्प्लीमेंट, चाहे वो कल्टीवेटर हो या फिर प्लाऊ हो, इसे आप बेहतर तरीके से काम ले सकते हैं सही गहराई के साथ। सबसे पहले किसान भाइयों, ट्रैक्टर को चालू करें, उसके पश्चात पीसी और डीसी लीवर को पूरी तरीके से नीचे कर दें। उसके बाद आप एक सही आरपीएम का चुनाव करें। सही आरपीएम चुनाव करने के बाद अपने ट्रैक्टर में L1 gear लगाएं। इसके पश्चात आप इंप्लीमेंट के साथ उसे आगे बढ़ाएं। आप जब तक आगे बढ़ाइए तब तक आपका ट्रैक्टर स्लिप ना करने लगे। ट्रैक्टर को वहीं रोक दें। अब डीसी लीवर को धीरे धीरे ऊपर उठाएं तब तक कि इम्प्लीमेंट में पहला या फिर हल्का झटका ना हो। जैसे ही झटके आने के बाद डीसी लीवर को डेढ़ इंच वापस से नीचे कर दें और उसे लॉक कर दें। ध्यान रहे, डीसी लीवर को एक बार सेट करने के बाद उसे बार बार छेड़े ना। इतना करने के बाद आप पीसी लीवर को भी सही पोजीशन में रखें। बस इतना करते ही किसान भाइयों, आपके ट्रैक्टर की हाइड्रोलिक लीवर की सेटिंग सही तरीके से हो गई है। अब आप इसे इम्प्लीमेंट के साथ यूज़ करें, आपका ट्रैक्टर बेहतर माइलेज भी देगा और सही से परफॉर्मेंस भी करेगा। ये तो थे वो तरीके जो हाइड्रोलिक सेटिंग करने का सही तरीका है। आपको ये वीडियो कैसे लगी नीचे कमेंट करके बताइएगा। हमेशा आपको नॉलेज भरी वीडियो मिलती रहेगी। फिर मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।